तो दोस्तों आज मैं आपके सामने शेयर करने वाला हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग ms word की ट्रिक, जिसकी मदद से आप किसी भी नंबर को वर्ड्स में CONVERT कर सकते हैं, वो भी single click की मदद से। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास देखिए वर्ड्स हैं, नंबर्स हैं, और अगर मैंने इनको वर्ड्स में CONVERT करना है तो जस्ट मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे जाऊँगा अपने होम टैब में और साइड में एक बटन है, इस पर क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे जो मेरा नंबर है वो वर्ड्स में ऑटोमेटिकली CONVERT हो गया है। मतलब जो काम आप मैनुअली करते थे वो काम अब हो जाएगा बिल्कुल ऑटोमेटिक। और ये सारा काम किया है हमने macros की मदद से। और इस macros को कैसे बनाना है, कैसे रिकॉर्ड करना है और आपने मेन्यू बार में कैसे ऐड करना है, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ। तो दोस्तों पूरी वीडियो ज़रूर देखना क्योंकि वीडियो होने वाली है बहुत ही इन्फॉर्मेटिव। तो नमस्कार दोस्तों, मैं ritesh आप सबका स्वागत करता हूँ क्रिएटिव लर्निंग के चैनल में। और दोस्तों अगर आप कंप्यूटर सीखना चाहते हैं, कंप्यूटर से रिलेटेड बहुत सारी टिप्स एंड ट्रिक्स जानना चाहते हैं तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक कर लीजिए, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारे चैनल से रिलेटेड लेटेस्ट नोटिफिकेशन रेगुलरली मिलती रहे। और साथ ही में दोस्तों अगर आप कंप्यूटर सीखना चाहते हैं और भी डिटेल में तो आप हमारे ONLINE COURSES ज्वाइन कर सकते हैं बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस में। जस्ट हमारी वेबसाइट पर जाइए जो कि है W W W dot creative learning by ritesh dot in, link दिया है नीचे डिस्क्रिप्शन में। तो आइए दोस्तों, let's begin with this topic.
तो आइए दोस्तों सीख लेते हैं कि आप किसी भी वर्ड को नंबर्स में कैसे CONVERT कर सकते हैं। तो जैसे एग्जांपल के तौर पर यहाँ पे देखिए मैंने एक नंबर लिखा है और इस नंबर को मैं यहाँ पे टेक्स्ट में CONVERT करूँगा macros की मदद से। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद आपने macros यहाँ पे एक्टिवेट करना है। macros आपको यहाँ पे मिलेगा डेवलपर टैब में। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे macros का ऑप्शन मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको यहाँ पे डेवलपर टैब नहीं दिख रहा तो आपको इसको एक्टिवेट करना पड़ेगा। तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि आपने डेवलपर टैब एक्टिवेट कैसे करना है ms word में। तो उसके लिए जस्ट आपने यहाँ पे जाना है फाइल टैब में और नीचे जाना है मोर में और क्लिक करना है ऑप्शंस में। आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाए कस्टमाइज ribbon में और यहाँ पे पॉपुलर कमांड में आपने सेलेक्ट करना है यहाँ पे मेन टैब्स। जैसे मेन टैब सेलेक्ट करेंगे आपको नीचे डेवलपर टैब मिल जाएगा, आपने इसको क्लिक करके यहाँ पे ऐड कर लेना है। मेरा ऑलरेडी यहाँ पे एडेड है तो मैं दोबारा ऐड नहीं कर रहा, लेकिन अगर आपका एक्टिवेटेड नहीं है तो आपने एक्टिवेट कर लेना है। जब आपका ये वाला टैब एक्टिवेट हो जाएगा आपको यहाँ पे क्लिक करना है रिकॉर्ड अ मैक्रो में, क्योंकि आपने एक नया मैक्रो रिकॉर्ड करना है। और उसके बाद आपने यहाँ पे मैक्रो का नाम देना है। तो मैक्रो का नाम जस्ट मैं दे देता हूँ नम टू टेक्स्ट, ताकि हमें याद रहे कि हमने नंबर्स को टेक्स्ट में CONVERT करना है। उसके बाद आपने एक शॉर्टकट की असाइन करनी है, तो जस्ट मैं यहाँ पे कीबोर्ड बटन पे क्लिक करता हूँ और ये पूछ रहा है आपसे कि press a new shortcut key. तो आपने एक बहुत ही यूनिक सी शॉर्टकट की प्रेस करनी है जो ऑलरेडी पहले ms word में असाइन नहीं हुआ है। तो जैसे कि कंट्रोल बी देखिए बोल्ड के लिए होता है, तो वो आपने असाइन नहीं करनी। तो यहाँ पे मैं शॉर्टकट की प्रेस कर लेता हूँ कंट्रोल शिफ्ट और क्यू, ताकि मुझे याद रहे, और यहाँ पे असाइन पे क्लिक कर लेता हूँ। Then close कर लिया तो आप देखेंगे आपका मैक्रो यहाँ पे रिकॉर्ड होना शुरू हो गया है, क्योंकि देखिए कर्सर के नीचे देखिए एक फेस बना नजर आ गया है कि मतलब आपका मैक्रो रिकॉर्ड हो रहा है।
अब आपने देखिए जो भी आप स्टेप करेंगे वो सारे आपके यहाँ पे रिकॉर्ड होंगे, तो आपने बहुत ही ध्यान से सारे स्टेप्स करने हैं। तो सबसे पहले देखिए मैंने यहाँ पे क्लिक करके रखा था, तो देखिए आपका जो कर्सर है वो यहीं पे ब्लिंक हो रहा है। तो मैं यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट और यहाँ पे लेफ्ट एरो से अपना यहाँ पे पूरा जो वर्ड है या पूरा जो नंबर है वो सिलेक्ट कर लेता हूँ और कंट्रोल सी से कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद यहाँ पे राइट एरो बटन प्रेस करता हूँ, तो आप देखेंगे अगेन जो कर्सर जो हमने सिलेक्शन करी थी वो अनसेलेक्ट हो गया। अब टैब बटन प्रेस करके मैं यहाँ पे नेक्स्ट यहाँ पे जो कॉलम है यहाँ पे चल जाता हूँ। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक फॉर्मूला लिखना है, तो फॉर्मूला लिखने के लिए मैं प्रेस करूंगा यहाँ पे कंट्रोल प्लस एफ नाइन, क्योंकि control plus F nine button press करके मैं फॉर्मूला लिख पाऊंगा और इस फॉर्मूला की मदद से ही मैं नंबर को वर्ड में कन्वर्ट कर पाऊंगा। तो जैसे मैंने प्रेस किया ये वाला शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस एफ नाइन, तो आप देखेंगे यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट आ गए हैं। और फॉर्मूला लिखने के लिए जब मैं प्रेस करूंगा यहाँ पे इक्वल टू, और जो वाला टेक्स्ट मैंने यहाँ पे कॉपी किया था वो यहाँ पे पेस्ट कर लूंगा कंट्रोल we से और यहाँ पे फॉरवर्ड स्लैश लगाऊंगा। उसके बाद मैं यहाँ पे स्टार लिखना है आपने, और स्टार लिखने के बाद यहाँ पे लिखना है कार्ड टेक्स्ट। कार्ड टेक्स्ट लिखने के बाद आपने अगेन अपने कीबोर्ड से F9 बटन प्रेस करना है। तो आप देखेंगे यहाँ पे जो आपका नंबर था वो वर्ड में कन्वर्ट हो गया है। और जब मैं यहाँ पे एंड पे क्लिक करता हूँ, डेवलपर टैब में जाके यहाँ पे कर लेता हूँ स्टॉप रिकॉर्डिंग। अब आपका देखिए मैक्रो रिकॉर्ड हो गया है। अब आपने यहाँ पे एक बटन बनाना है होम टैब में, जिसकी मदद से हम सारा काम करेंगे, क्योंकि हम बार बार नहीं चाहते कि हम डेवलपर टैब में जाए देन अगेन मैक्रो में जाए फिर मैक्रो रन करे। तो हम जस्ट एक बटन बना देंगे, वो बटन आपका सारा काम करेगा ऑटोमेटिकली। तो जस्ट मैं यहाँ पे देखिए एक नया कॉलम बना लेता हूँ, यहाँ पे कोई भी नंबर लिख लेता हूँ। ये मैं चाहता हूँ ये नंबर वर्ड में आ जाए, लेकिन मैं इस बार चाहता हूँ कि मैं बटन पे क्लिक करूँ तो ये वर्ड में कन्वर्ट खुद हो जाए। तो उसके लिए जस्ट मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे फाइल में जाता हूँ, मोर में जाता हूँ, नीचे क्लिक करता हूँ ऑप्शंस में। ऑप्शंस में जाने के बाद नीचे क्लिक करता हूँ कस्टमाइज ribbon में। कस्टमाइज ribbon में जाने के बाद यहाँ पे देखिए मेन टैब्स है। मेन टैब्स में आपने होम टैब के जो साइड में एरो इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सारे ग्रुप्स मिल जाएंगे। तो जस्ट मैं लास्ट पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे जाता हूँ न्यू ग्रुप, मतलब एक नया ग्रुप बना लेता हूँ। इस ग्रुप को मैं राइट क्लिक करके रीनेम कर लेता हूँ, मतलब जो भी आप नाम डालना चाहते हैं। लेट्स से मैंने डाल दिया फॉर्मूला के नाम से मैंने ग्रुप बना लिया एंड देन प्रेस कर लिया ओके। देन आपने यहाँ पे मैक्रो ऐड करना है इस ग्रुप के अंदर, ताकि जब मैं उस पर क्लिक करूँ तो आपका सारा काम जो, जो आपके नंबर है वो वर्ड में कन्वर्ट हो जाए। तो उसके लिए जो, जो पॉपुलर कमांड है यहाँ पे जाके मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ macros, ठीक है। तो जस्ट मैंने यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद मैंने macros पे क्लिक किया तो आप देखेंगे ये वाला मैक्रो आ गया है जो कि नम टू टेक्स्ट का। मैं इसको ऐड कर लेता हूँ। ऐड करने के बाद मैं राइट क्लिक करके इसको रीनेम कर लेता हूँ। रीनेम में मैं जो भी नाम डालना चाहता हूँ वो डाल सकता हूँ। मैंने लिख लिया नम टू टेक्स्ट, ओके। और यहाँ पे जो भी आइकन मैं डालना चाहता हूँ वो भी मैं यहाँ पे चूज़ कर सकता हूँ अपने अकॉर्डिंगली। तो मैंने ये वाला आइकन चूज़ कर लिया, ओके प्रेस किया, देन ओके प्रेस किया। तो आप देखेंगे होम टैब में एक नया ग्रुप ऐड हो गया फॉर्मूला का, जहाँ पे यहाँ पे एक बटन भी लिखा आ गया है। आइए अब देखते हैं इसको ट्राई करके कि ये काम कर रहा है नहीं कर रहा। तो जस्ट मैंने देखिए नंबर लिखा, इसके आगे मैंने क्लिक किया, क्लिक करने के बाद नम टू टेक्स्ट पे क्लिक किया तो आप देखेंगे ये वाला नंबर है ये टेक्स्ट की फॉर्म में कन्वर्ट हो गया है। वैसे अगर मैं नया कॉलम ऐड करता हूँ, कुछ भी नंबर लिखता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे नम टू टेक्स्ट पे जाता हूँ तो आप देखें ईजिली जो भी आपके नंबर है वो वर्ड में कन्वर्ट हो रहे हैं। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे टू डिजिट का नंबर भी लिखता हूँ और इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए 85 यहाँ पे लिखा आ गया है।
तो दोस्तों अगर आप ऐसे ही सीखना चाहते हैं ms word और भी डिटेल में, तो देखिए हमारा यहाँ पे ऑनलाइन कोर्सेज लॉन्च हो गए हैं हमारी वेबसाइट पे, जो कि है creativelearningbyritesh dot in. Link दिया है नीचे डिस्क्रिप्शन में। तो जैसे आप हमारी वेबसाइट पे जाएंगे आपको हमारे कोर्सेज मिल जाएंगे बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस में। तो जैसे आप हमारे कोर्सेज में यहाँ पे इनरोलमेंट कर लेंगे आपको यहाँ पे बहुत सारी प्री रिकॉर्डेड वीडियो मिल जाएंगी जिनको आप स्टेप बाय स्टेप देख के अपनी नॉलेज को वन स्टेप फर्दर एनहांस कर सकेंगे। और साथ ही में दोस्तों जब आप कोर्स कंप्लीट करेंगे आपको यहाँ पे कंप्लीशन सर्टिफिकेट भी मिलेगा। तो अभी देखिए इस कोर्स में कर लीजिए इनरोलमेंट, क्योंकि क्या पता कौन सी चीज़ कब काम आ जाए। तो मिलते हैं दोस्तों इस कोर्स में। Until then good bye, take care.